एवरीवन, मैं नंदिनी सिंह इस BHU पाठशाला में ऑनलाइन क्लासेस के थ्रू आप सभी को ज्योग्राफी के कुछ इम्पोर्टेंट पॉइंट्स और टर्म्स को क्लियर करने आई हूँ। वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आप सभी को कुछ इंपॉर्टेंट बातें बताना चाहती हूँ। सबसे पहली बात कि आप वीडियो को पूरा एंड तक देखेंगे, क्योंकि लास्ट में मैं कुछ इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज़ करवाऊँगी। वीडियो को बिल्कुल स्किप नहीं करेंगे और आप हमारे प्रीमियम कोर्सेज़ को भी ज्वाइन कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में नंबर दिया गया है, उसके थ्रू आप हमें कांटेक्ट भी कर सकते हैं। तीसरी बात ये कि मेरा कंटेंट जो है, मेरा जो कंटेंट है वो हिंदी इंग्लिश दोनों में है, इसमें कोई टेंशन की बात नहीं है। सो लेट्स स्टार्ट। आज का हमारा टॉपिक है Indian major crops and its production. मतलब इंडिया में कौन से ऐसे इम्पॉर्टेंट, कौन से प्रमुख फसल की उत्पादक, मीन्स किस किस का प्रोडक्शन होता है, कौन से इम्पोर्टेंट क्रॉप्स हैं, प्रमुख फसल हैं हमारे भारत में और उनके उत्पादक के बारे में, वो सब क्रॉप्स से क्या होता है। ठीक है, तो लेट्स स्टार्ट। सबसे पहले कुछ इंपॉर्टेंट टर्म्स हैं जिनको जानना ज़रूरी है। सबसे पहला है एग्रीकल्चर के बारे में जानेंगे हम कि एग्रीकल्चर पोर्शन क्या कहता है। एग्रीकल्चर को कहते हैं कृषि हिंदी में। India India is essentially an agricultural land. Two-thirds of its production still lives on agriculture. It includes farming, animal, animal rearing, sorry, and fishing. तो भारत हमारा क्या है, एक अनिवार्य रूप से एक कृषि भूमि है, मीन्स एग्रीकल्चरल लैंड है। इसका दो तिहाई मतलब टू थर्ड पॉपुलेशन, हमारी जो आबादी है वो दो तिहाई आबादी जो है हमारी एग्रीकल्चर पे डिपेंड है। उनका, उनका घर चलना मीन्स उनकी जो ज़िंदगी है डिपेंड किस पे है, एग्रीकल्चर पे है। ठीक है, इसमें जो है आता है हमारा खेती, पशुपालन करना, मछली पकड़ना, ये सब चीज़ें जो हैं शामिल हैं एग्रीकल्चर में। ठीक है, सेकंड पॉइंट क्या है हमारा, क्या था कि agriculture, agricultural season in India. India में कितने सीज़न, एग्रीकल्चरल सीज़न होते हैं। ठीक है, बेसिकली देखा जाए there are three major crop seasons in India. तीन मेजर फसलें जो होती हैं, फसलों की फ-, तीन मेजर जो इम्पोर्टेंट जो प्रमुख फसलें होती हैं उनके कुछ सीज़न हैं। सबसे पहला सीज़न जो है रबी, रबी क्रॉप्स जो होते हैं, पहला मेजर क्रॉप्स जो है वो है rabi crops are sown in winter from October to December and harvested in summer from April to June. Important rabi crops are wheat, barley, peas, gram etcetera. जो हिंदी में अगर देखा जाए तो क्या कहता है ये, रबी की फसल अक्टूबर से सितंबर तक सर्दियों में बोई जाती है और गर्मियों में अप्रैल से जून तक कटाई हो जाती है लगभग कह ले तो। रबी का महत्वपूर्ण फ-, मतलब रबी के कुछ महत्वपूर्ण जो फसलें हैं वो है गेहूं, जौ, मटर, चना आदि, जिसको इंग्लिश में कहते हैं wheat, barley, peas, gram etcetera. ठीक है, फिर हमारा सेकंड वन है खरीफ। खरीफ क्रॉप्स, ये जो है kharif crops are grown in with the onset of monsoon in different part of the country and these are harvested in September, October. Important crops grown are paddy, maize, jowar, cotton, jute, soybean etcetera. Kharif फसल जो हैं, मतलब हिंदी में देखें तो क्या कहता है, जो खरीफ फसलें हैं वो देश के विभिन्न हिस्सों में मानसून की शुरुआत के साथ उगाई जाती हैं, ठीक है, मानसून सीज़न में, ठीक है। और इन्हें सितंबर अक्टूबर को काटा जाता है। सितंबर अक्टूबर में, मतलब जो मंथ है सितंबर और अक्टूबर, उस मंथ में इन्हें इनकी मतलब हार्वेस्टिंग, इनकी कटाई होती है। उगाई जाने वाले महत्वपूर्ण फसलें कौन कौन से हैं, मींस इंपॉर्टेंट क्रॉप्स जो ग्रोन होते हैं। सबसे पहला पैडी, धान, मेज़, मक्का, ज्वार, ज्वार को हिंदी में ज्वार ही कहते हैं, कॉटन, कपास, जूट, जूट हुआ, सोयाबीन, फिर आदि और भी ऐसे एक्सेट्रा बहुत से क्रॉप्स होंगे। नेक्स्ट थर्ड सीज़न है हमारा zaid. In between the rabi and the kharif season there is a short season during the summer month known as zaid season. Important grown are, मतलब important क्या, sorry, important crops grown are watermelon, vegetables and fodder crops. तो यहाँ पे हिंदी में अगर देखें तो ये कह रहा है कि रबी और खरीफ के मौसम के बीच गर्मियों के महीने महीनों के दौरान एक छोटा मौसम होता है जिसे जैद कहते हैं, कि मौसम के रूप में जाना जाता है, जैद मौसम के रूप में जाना जाता है, जो रबी और खरीफ इन दोनों के बीच में पाया जाता है, शॉर्ट सीज़न होता है वो। उगाई जाने वाली महत्वपूर्ण फसलें जो हैं वो हैं आपका तरबूज, सब्जियां जो आपकी वेजिटेबल्स होंगे, और चारा, चारा जैसी फसलें जो आती होंगी, चारा इन द सेंस की फूडर क्रॉप्स, ठीक है। अब नेक्स्ट पॉइंट है major crops. Major crops grown in India, कौन कौन से ऐसे मेन इंपॉर्टेंट हैं इंडिया में, खासकर ये सब क्रॉप्स जो उगाए जाते हैं भारत में। सबसे पहला जो है हमारा वो है राइस, राइस चावल। तो सबसे पहला पॉइंट क्या कहता है कि स्टेपल फूड क्रॉप, ये हमारा प्रधान खाद्य फसल है, मतलब स्टेपल लगभग राइस इंडिया में बहुत ज़्यादा ही मीन्स इसकी फसलें होती हैं, मतलब कहाँ कहाँ होती हैं वो भी इसके बारे में हम बताएंगे। फिर सेकंड पॉइंट है our country is the second largest producer of rice in the world after China. मतलब हमारा जो देश है चाइना के बाद दुनिया में चावल, मतलब चावल का दूसरा सबसे बड़ा उत्पादक वाला कंट्री है, मीन्स सेकंड लार्जेस्ट कंट्री है जो राइस का उत्पादक करता है चाइना के बाद। थर्ड पॉइंट है it is kharif crop which requires high temperature above 25 degree Celsius and high humidity with annual rainfall above 100 centimeter.
ये जो है एक खरीफ फसल है जिसके लिए उच्च तापमान जो एक टेम्परेचर होगा अपना चावल बोने के लिए क्या किस कितने टेम्परेचर होना ज़रूरी है वो है 25 डिग्री सेल्सियस। और हाई ह्यूमिडिटी मतलब उच्च मतलब जो ह्यूमिडिटी मॉइस्ट ये सब चाहिए उसकी आवश्यकता होती है, जिसमें वा, जो वार्षिक वर्षा जो होगी एनुअल रेनफॉल जो होगी वो 100 सेंटीमीटर से अधिक होनी चाहिए। थर्ड पॉइंट फोर्थ पॉइंट है it is grown in the plain of north and north eastern India coastal areas and deltaic region. Sorry, इसमें कह रहा है कि ये उत्तर और उत्तर पूर्व भारत के मैदान मैदानी इलाकों में आ, मतलब कोस्टल तटीय क्षेत्रों में और डेल्टा क्षेत्रों में ये उगाए जाते हैं। नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट जो मेजर क्रॉप है हमारा वीट, जिसको कहते हैं गेहूँ। ये second most important cereal crop है, दूसरी सबसे महत्वपूर्ण अनाज की फसल, ठीक है, सेकंड इंपॉर्टेंट जो इंडिया में उगाया जाता है, ठीक है। It is the main food crop in north and north western part of the country. ये देश के उत्तर और उत्तर पश्चिमी भाग में मुख्य खाद्य के रूप में होता है, मतलब नॉर्थ और नॉर्थ वेस्टर्न कौन कौन से स्टेट आते हैं वो मैं बता देती हूँ। नॉर्थ वेस्टर्न पार्ट है हमारा, देखेंगे तो कंट्री आती हैं जम्मू कश्मीर हुआ, पंजाब, हरियाणा, उत्तर प्रदेश, ये सब हुए। और नॉर्थ ईस्टर्न में आ जाता है अरुणाचल प्रदेश, आसाम, मणिपुर, ठीक है। तो ये हमारा थर्ड पॉइंट जो है क्या कहता है, the rabi crop requires a cool growing season with 50 to 75 centimetre of annual rainfall and a bright sunshine at the time of ripening. रबी की इस फसल को 50 से मतलब 50 टू 75 मतलब सेंटीमीटर की मतलब एनुअल रेनफॉल चाहिए, वार, वार्षिक वर्षा चाहिए। और पकने के समय तेज धूप के साथ ठंडे बढ़ते मौसम की आवश्यकता होती है। और फिर हमारा फिफ्थ पॉइंट है wheat growing regions are the Ganga Sutlej plains in the north west and blank, sorry यहाँ पे north west and black soil region of the Deccan Deccan plains या प्लेट्यू कह सकते हैं आप। जैसे कि गेहूँ उगाने वाले क्षेत्र जो है उत्तर पश्चिमी गंगा सतलुज के मैदान और डेक्कन की काली मिट्टी क्षेत्र हैं। मतलब जैसे इस रीजन में जहाँ पे वीट ग्रोइंग रीजन होते हैं, जैसे मैंने बताया कि नॉर्थ वेस्टर्न पार्ट जो होता है हमारा पंजाब, हरियाणा, यूपी, इस साइड हमारे ब्लैक सॉइल भी पाए जाते हैं। तो इधर ही हमारा वीट ज़्यादातर वीट ग्रोइंग रीजन इन्हीं को कहते हैं। फिर हमारा नेक्स्ट आता है मेजर क्रॉप, वो है पल्सेज। सॉरी, वो है हमारा पल्सेस। ये इसमें पहला पॉइंट जो है वो ये कहता है कि India is the largest producer as well as the consumer of pulses in the world. मतलब भारत में या मतलब मतलब भारत में मतलब दुनिया में दाल का सबसे बड़ा उत्पादक है होने के साथ साथ उपभोक्ता भी होती है। मतलब प्रोड्यूस मतलब पैदावार उसकी उत्पादक करने के साथ साथ उपभोक्ता बेच मतलब कंज्यूमर उसको ऑल ओवर the world में भी इसको भेजा जाता है। सेकंड पॉइंट है major source of protein in a vegetarian diet. मतलब वेजिटेरियन डाइट वाले जो शाकाहारी भोजन करते हैं उनको मतलब जो दाल से सबसे ज़्यादा प्रोटीन अगर देखा जाए तो दाल से ही उन्हें मिलता है। थर्ड पॉइंट है these need less moisture and survive even in dry condition. इन्हें कम नमी की आवश्यकता होती है और ड्राई मतलब मतलब कंडीशन सर, सर्वाइव करने के लिए ज़्यादा कुछ इसमें चीज़ों की नहीं ज़रूरत होती है, नॉर्मल मॉइस्चर होना चाहिए, ठीक है। और ड्राई कंडीशन भी इवन मतलब थोड़ी बहुत होनी चाहिए जिससे ये सर्वाइव कर ले जाएँ। फिर सेक लास्ट पॉइंट है हमारा मेजर प्रोड्यूसिंग स्टेट लाइक जो है वो हमारा है पहला मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश, राजस्थान, महाराष्ट्र, कर्नाटका। ये यहाँ पे जो है पल्सेस ज़्यादा प्रोड्यूस किए जाते हैं, ठीक है। फिर हमारा नेक्स्ट पॉइंट है food crops other than grains. मतलब ग्रेन्स के अलावा और भी जो फूड क्रॉप्स होते हैं, मेजर फूड क्रॉप्स, वो है हमारा शुगर कैन, मतलब कहते हैं गन्ना। It is a tropical as well as a sub tropical crops. मतलब ये कह सकते हैं आप tropical as well as sub tropical का यहाँ मतलब होता है कि ये उष्ण कटिबंधीय और उप उप उपोष्ण कटिबंधीय फसल है। मतलब ट्रॉपिकल एंड सब ट्रॉपिकल, मैंने बताया ही था आपको मैप में कि अगर ये हमारा सर्कल है तो ये ये हमारा ट्रॉपिकल रीजन हुआ जो ट्वेंटी थ्री डिग्री का होता है, ठीक है। फिर उसके बाद ऐसे आता है हमारा सब ट्रॉपिकल एरिया, ये हमारे सब ट्रॉपिकल जोन होते हैं, सब ट्रॉपिकल ये हुआ, ठीक है। तो वही कह रहा है कि गन्ने का जो फसल होता है वो कहाँ का मतलब होता है ट्रॉपिकल सब ट्रॉपिकल एरिया में। सेकंड पॉइंट है हमारा कि it is it grows well in hot and humid climate with temperature of 21 degree Celsius to 27 degree Celsius and and an annual rainfall between 75 centimeter and 100 centimeter. मतलब यह 21 डिग्री सेल्सियस से 27 डिग्री सेल्सियस के तापमान और 75 सेंटीमीटर और 100 सेंटीमीटर के बीच वार्षिक वर्षा के साथ गर्म और मतलब मीन्स गर्मी के साथ साथ ह्यूमिड आर्द्र जलवायु में, मतलब आर्द्र जलवायु में अच्छी तरह से बढ़ते हैं। आर्द्र मतलब ह्यूमिड क्लाइमेट में, न ज़्यादा ठंडा हो, गर्म हो, ह्यूमिड मीन मॉइस्चर हो, वैसा क्लाइमेट। लास्ट पॉइंट है major producing state are Uttar Pradesh, Maharashtra, Karnataka, Tamil Nadu, Andhra Pradesh, Bihar, Punjab and Haryana. मतलब इन सब स्टेट्स में शुगर कैन जो होते हैं उनकी फसलें मीन्स प्रोड्यूस उगाई जाती हैं, उत्पादक होते हैं। फिर हमारा आता है टी। टी मतलब ये है हमारा चाय। इसका पहला पॉइंट है tea cultivation is an example of plantation agriculture. ये प्लांटेशन मतलब चाय की खेती वृक्षारोपण कृषि का एक उदाहरण है। मतलब प्लांटेशन जो, ये प्लांटेशन एग्रीकल्चर कहलाते हैं, टी जो हुआ। सेकंड पॉइंट है it requires warm moist frost free climate with frequent showers all through the years. इसे पूरे साल लगातार बारिश के साथ गर्मी और नम मतलब नम या नमी ठंडक के साथ मतलब जल मुक्त जलवायु की आवश्यकता होती है, ठीक है। फिर लास्ट पॉइंट है major producing states are Assam, hills of Darjeeling and Jalpaiguri district, Kerala and West Bengal. मतलब इन इन स्टेट में प्रमुख उत्पादक राज्य जो हैं, स्टेट्स हैं, यहाँ असम हुआ, hill of Darjeeling and Jalpaiguri district है, केरला हुआ, वेस्ट बंगाल, यहाँ पे टी की फसलें होती हैं, ठीक है। फिर हमारा नेक्स्ट पॉइंट है नॉन फूड क्रॉप्स। पहला है देखा जाए नॉन फूड क्रॉप्स में क्या आता है, कॉटन। कॉटन जो है हमारा क्या खरीफ क्रॉप है। Grows well in drier part of the black cotton soil of the Deccan plateau. ये एक खरीफ फसल है जो डेक्कन के पठार की काली कपास मिट्टी के सूखे भाग्यों भागों में अच्छी तरह से उगाई जाती है। मतलब खरीफ क्रॉप जो होते हैं उनको मतलब ड्रायर पार्ट मतलब सूखी, एकदम सूखी ज़मीन, सूखी तरल वाली ज़मीन जो हो, ब्लैक कॉटन सॉइल मतलब एक रुई के समान मीन्स काली कपास जैसी सॉइल जो होनी चाहिए वैसे डेक्कन प्लेट्यू रीजन में। और फिर सेकंड पॉइंट है हमारा it requires high temperature, light rainfall और irrigation, two hundred ten frost free days and bright sunshine of its growth. तो उसकी वृद्धि के लिए मतलब वन हंड्रेड टेन वार जो है फ्रॉस्ट फ्री डेज होने चाहिए, लाइट थोड़ी थोड़ी बारिश भी होना ज़रूरी है। सन मतलब जो सूरज का तेज होगा वो थोड़ा मतलब सनशाइन जो उसकी किरणें होंगी वो ज़्यादा तेज़ होनी चाहिए, जिनसे इनको ग्रोथ करने में, कॉटन को ग्रोथ करने के लिए बहुत अच्छा रहेगा, उनकी ग्रोथ अच्छे से होगी, आसानी से होगी। फिर आता है कि लास्ट पॉइंट है हमारा मेजर प्रोड्यूसिंग स्टेट आर, जो मेन इंपॉर्टेंट स्टेट जो हैं वो है, स्टेट याद करना बहुत ज़रूरी है, एग्जाम में पूछ सकता है ये, जैसे कि वह महाराष्ट्र, सॉरी महाराष्ट्र, गुजरात, मध्य प्रदेश, कर्नाटका, आंध्र प्रदेश, तमिलनाडु, हरियाणा एंड उत्तर प्रदेश। जो इम्पोर्टेंट हैं, इन प्रमुख उत्पादक राज्य जो है कॉटन की करते हैं वो है महाराष्ट्र, गुजरात, मध्य प्रदेश, कर्नाटका, आंध्र प्रदेश, तमिलनाडु, हरियाणा और उत्तर प्रदेश। फिर है हमारा नेक्स्ट मेजर क्रॉप जो आता है वो है नॉन फूड क्रॉप में जो आता है वो है jute. It grows well on well dried fertile soil in the flood plains where sorry soils are renewed every year. मतलब यहाँ पे ये कह रहा है कि ये बाढ़ के मैदानों में अच्छी तरह से सूखा उपजाऊ मिट्टी पर अच्छी तरह से बढ़ता है, जहाँ हर साल मिट्टी का नवी नव नवीनकरण किया जा सक मतलब किया जाता है। मतलब रिन्यूड मतलब दोबारा फिर से हर साल मतलब सॉइल को आप क्या कर सकते हैं कि मतलब रिन्यू होते रहते हैं हर साल ये जो सॉइल होते हैं। फ्लड प्लेन्स जहाँ मतलब जैसा बोला है कि बाढ़ वाले मैदान की जगह ये मतलब जूट जो होते हैं हमारे वहाँ ग्रोन किए जाते हैं। फिर हमारा फर्स्ट पॉइंट ये था। सेकंड पॉइंट है कि major jute producing states West Bengal, Bihar, Assam, Orissa, Meghalaya. मतलब जो इम्पोर्टेंट स्टेट हैं जहाँ पे मतलब प्रमुख जूट की जहाँ पे उत्पादक होती हैं उन राज्यों का नाम है वेस्ट बंगाल हुआ, बिहार, आसाम, उड़ीसा, मेघालय, यहाँ यहाँ जूट प्रोड्यूस किए जाते हैं। लास्ट पॉइंट है हमारा it use in making gunny bags, gunny bags, mats, मतलब लास्ट पॉइंट है कि हमारा मतलब क्या क्या होता है, मैट हुआ, रोप हुआ, यान हुआ, अदर आर्टिफैक्ट्स हुए। मतलब इसका कहने का मतलब है कि इसका उपयोग बोरियों, चटाइयाँ, रस्सियों, सूत और अन्य शिल्पकृतियों के निर्माण में किया जाता है। मतलब जो जूट जो जूट का जो जो जूट से चीज़ें बनती हैं, जैसे क्या क्या चीज़ें बनती हैं, गुनी बैग्स हुआ, मैट्स हुआ, रोप हुआ, ये सब चीज़ें जो हैं वो जूट से बनती हैं जो हम डेली यूज़ कर सकें। फिर है हमारा कुछ इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज़ जो बहुत ज़रूरी है। सबसे पहला क्वेश्चन है हमारा, the rabi crops are sown in which month. मतलब कौन से महीने में रबी की फसलों को बोया जाता है। तो सबसे ऑप्शन ए है मार्च, अप्रैल, जून, जुलाई, सी अक्टूबर, नवंबर, डी जनवरी, फरवरी। तो हमारा करेक्ट आंसर है C October, November. Second question है, इसका करेक्ट आंसर है हमारा C October, November. Second question है which of the following is rabi crop. इनमें से कौन सा रबी रबी की फसलें हैं। ए कॉटन मतलब कपास, बी मेज़ मक्का, सी अरहर, डी मस्टर्ड सरसों। तो डी जो है, डी हमारा करेक्ट आंसर है mustard. Third question, which of the following is kharif kharif crop. इनमें से कौन सा खरीफ खरीफ की फसलें हैं। ए ग्राउंड नट मूंगफली, बी मेज़ मक्का, सी पैडी धान, D all of the above. तो इसका राइट आंसर है D all of the above. Fourth question है हमारा, which of the following which of the following देखा जाए तो which of the following Which of which one of the following sequences is correct in the context of the three largest wheat producing state in India? मतलब क्वेश्चन ये है कि भारत के तीन सबसे बड़े गेहूं उत्पादक राज्यों के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा क्रम सही है? तो ए हमारा है Punjab, Madhya Pradesh and Bihar, B Madhya Pradesh, Bihar and Punjab, C Madhya Pradesh, Punjab, Bihar, D Punjab, Bihar and Madhya Pradesh. तो इसका करेक्ट आंसर है सी मध्य प्रदेश, पंजाब एंड बिहार। फिर क्वेश्चन नंबर फाइव देखते हैं, the kharif crops are sown in which month? कौन से महीने में खरीफ के फसलों को बोया जाता है? A March April, B July October, C October November, D January या फरवरी। तो बी इसका करेक्ट आंसर है जुलाई अक्टूबर। क्वेश्चन नंबर सिक्स देखते हैं, which of the following is not a rabi crop? निम्नलिखित में से कौन रबी की फसल नहीं है? ए कैरेट गाजर, बी रेडिश मूली, सी पी मटर, डी लेडी फिंगर भिंडी। तो इसका करेक्ट आंसर है डी लेडी फिंगर जो है हमारा वो क्या है, खरीफ क्रॉप नहीं है। फिर हम देखते हैं next question seven, which of the following state is not a top soybean growing state in India? तो इसमें पूछ रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा राज्य भारत में सोयाबीन का आ, उत्पादक राज्य नहीं है। तो ए हमारा है Madhya Pradesh, B Maharashtra, C Rajasthan, D Chhattisgarh. तो डी हमारा करेक्ट आंसर है Chhattisgarh. Question number eight, what is the rank of India in the producing of linseed in the world? मतलब अलसी के उत्पादक में भारत का विश्व में कौन सा स्थान है? तो फर्स्ट है, बी सेकंड है मतलब दूसरा, सी थर्ड तीसरा, डी फोर्थ चौथा। तो इसका करेक्ट आंसर है हमारा फोर्थ चौथा। तो चौथा सबसे पहला होगा हम, है हमारा चौथे नंबर पे इंडिया है, तो पहले नंबर पे होगा कनाडा, दूसरा चाइना है, पहला कनाडा, दूसरा चाइना, तीसरा रशिया, फिर फोर्थ हमारा इंडिया ही है, फिफ्थ हमारा यूएसए है। ठीक है, तो हमारा नाइन्थ क्वेश्चन है, which of the following crops are grown in rabi as well as in kharif season? निम्नलिखित में से कौन सी असल रबी के साथ साथ खरीफ मौसम में भी उगाई जाती है? ज्वार हुआ, सेकंड मेज़ मक्का, थर्ड उड़द, फोर्थ मूंग, फिफ्थ ग्राउंड नट मूंगफली। तो ए जो है हमारा वो करेक्ट आंसर है ज्वार। फिर है question number ten, what sorry question number ten क्या है, which of the following is a commercial crop? तो पहला मतलब निम्नलिखित में से कौन सी व्यवसायिक फसल नहीं है?
मतलब सॉरी व्यवसायिक फसल नहीं है। तो ए जो है हमारा पैडी धान, सेकंड है वीट गेहूँ, सी जो है हमारा मतलब थर्ड जो है सोयाबीन, फोर्थ हमारा टूर। तो हमारा करेक्ट आंसर जो है वो है सोयाबीन। करेक्ट आंसर जो है वो है हमारा सॉरी वो है थर्ड सोयाबीन। फिर question number eleven, the cultivation of crops with an annual rainfall is less than seven fifty millimetre is called as. तो 750 मिल एम एम से कम वार्षिक वर्षा वाली फसलों की खेती को क्या कहा जाता है? ए मतलब पहला रेन रेन फीड फार्मिंग मतलब वर्षा पर आधारित खेत, ड्राई फार्मिंग सूखी खेती, सी ड्राई लैंड फार्मिंग शुष्क भूमि खेती, फोर्थ इंटेंसिव फार्मिंग गहन कृषि। तो इसका राइट आंसर है हमारा वो है सेकंड वन ड्राई फार्मिंग सूखी खेती। क्वेश्चन नंबर लास्ट जो है हमारा वो है which one of the following is a rabi crop in the northern state of India. निम्नलिखित में से कौन भारत के उत्तरीय राज्य में रबी की फसल है? फर्स्ट है राइस चावल, सेकंड बाजरा, सी बार्ली जौ, फोर्थ रागी खमीर। तो हमारा सी जो है वो राइट आंसर है वो बार्ली मतलब जौ जो है हमारा सी हमारा करेक्ट आंसर है। आई होप कि आपको ये टॉपिक क्लियर हुआ होगा। So thank you so much, thank you so much everyone.